जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय श्रीमद्भागवत महापुराण की। Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से हम आप सभी भक्तों का हार्दिक अभिनंदन करते हैं। आज हम आपको सुनाने जा रहे हैं श्रीमद्भागवत महापुराण के अध्याय पचहत्तर की परम पावन कथा, अध्याय 75 की परम सुंदर कथा। इस अध्याय का नाम है शाल्व का द्वारिका पर आक्रमण। बोल श्री राधा कृष्ण भगवान की जय, बोल श्रीमद्भागवत महापुराण की जय। श्री शुकदेव जी महाराज आगे की श्रीमद्भागवत महापुराण की कथा का वर्णन करते हुए कहने लगे हैं कि हे राजा परीक्षित, जिस दिन राजा शाल्व शिशुपाल की बारात में कुंडिनपुर गया था और वहां श्री कृष्ण बलराम जी से हार कर भागा था, उसी दिन से उसने यह प्रण किया था कि मैं यदुवंशियों के वंश का सर्वनाश कर दूंगा। अस्तु शिशुपाल के मारे जाने का समाचार सुनकर उसने ये विचार किया है कि यदुवंशी बहुत बलवान हैं, इसलिए उनके वंश का नाश करने के लिए पहले किसी देवता से वरदान प्राप्त करना चाहिए। ऐसा विचार कर राजा शाल्व ने भगवान शिव को दंडवत करते हुए कहा है कि हे भगवान, आप मुझे आकाश में उड़ने वाला एक ऐसा विमान दीजिए जिसके ऊपर किसी भी अस्त्र शस्त्र का प्रयोग ना चल सके और इच्छा अनुसार उड़ाकर एक क्षण में कहीं भी पहुंचा दे। जब भगवान शिवजी ने मैं दानव को ये आज्ञा दी तो उसने तुरंत ही एक अष्ट धातु का बड़ा विशाल विमान अपनी राक्षसी माया द्वारा तैयार कर दिया। तब राजा शाल्व अपने योद्धाओं और सैनिकों को शस्त्रों से सुसज्जित कर विमान पर चढ़ाकर द्वारिकापुरी की ओर चल दिया है। उन दिनों भगवान श्री कृष्ण जी प्रद्युम्न आदि को यज्ञ संपन्न होने के बाद द्वारिका को भेजकर स्वयं धर्मराज युधिष्ठिर के स्नेह के कारण बलराम जी सहित इंद्रप्रस्थ में ही रह रहे थे। जब उनकी अनुपस्थिति में राजा शाल्व ने द्वारिका में जाकर पुरी को चारों तरफ से घेर लिया और वहां के वृक्षों को जड़ से उखाड़ कर गिराने लगा और अपनी माया द्वारा आंधी चलाकर आग तथा पत्थर बरसाने लगा। उस समय द्वारका वासियों ने घबराकर राजा उग्रसेन से सारा हाल कहा है। तब उग्रसेन ने प्रद्युम्न और सांब को बुलाकर ये आज्ञा दी कि श्री कृष्ण और बलराम की अनुपस्थिति में राजा शाल्व हम लोगों को सताने आया है, अतः तुम दोनों भाई प्रद्युम्न और सांब हमारे सैनिकों को साथ ले जाकर उसे पराजित कर दो। महाराज उग्रसेन की ऐसी आज्ञा सुनते ही प्रद्युम्न ने द्वारिका वासियों को धीरज बंधाया है और सांब, सात्यकी तथा कृतवर्मा आदि सब योद्धाओं के सहित बहुत से सैनिकों को अपने साथ लेकर रणभूमि में आ पहुंचे हैं। उस समय राजा शाल्व ने प्रद्युम्न को आया देखकर ऐसे बाण छोड़े कि चारों ओर अंधकार हो गया। उस समय प्रद्युम्न ने जैसे ही अपना प्रकाश रूपी बाण चलाया तो तुरंत ही सारा अंधकार नष्ट हो गया और ऐसा प्रकाश हुआ जैसा सूर्य उदय होने से कुहरे के अंधकार का नाश हो जाता है। तत्पश्चात जब शाल्व का रथ निकट आया तो प्रद्युम्न ने एक बाण से उसकी पताका को नष्ट करके दूसरे बाण से उसके सारथी को नष्ट कर दिया और तीसरे बाण से रथ के सब घोड़ों को मार गिराया और अन्य योद्धाओं ने उसके बहुत से सैनिकों को अपने बाणों से विदीर्ण कर दिया। शाल्व ने जब ऐसी वीरता देखी तो प्रद्युम्न के आगे युद्ध करने की शक्ति ना रखकर माया में युद्ध करना प्रारंभ कर दिया। वह कभी विशाल रूप रखकर आगे युद्ध करने लगा तो कभी बहुत छोटा रूप बनाकर आकाश से आग और पत्थर बरसाने लगा। इधर तो शाल्व अपने मायामय युद्ध से यदुवंशियों को दुख दे रहा था और उधर उसका मंत्री देवमान प्रद्युम्न पर बाण वर्षा करने लगा। उस समय काम रूप प्रद्युम्न ने अपने बाणों से उसका बाण काट कर एक बाण उसमें ऐसा मारा कि देवमान अचेत हो गया। जब थोड़ी देर में देवमान का चित्त ठिकाने हुआ तब उसने क्रोधित होकर एक गदा ऐसे जोर से प्रद्युम्न के सिर पर मारी कि वह मूर्छा खाकर रथ में गिर पड़े। तब देवमान चिल्लाकर बोला कि मैंने प्रद्युम्न को मार डाला है। उसके ऐसे वचन सुनकर सब यदुवंशी घबरा गए और धर्मपति रथवान पुत्र दारुक सारथी ने कृष्ण कुमार को बहुत अचेत देखा, तब वह उनका रथ रणभूमि से अलग ले गया। जब थोड़ी देर बाद प्रद्युम्न की मूर्छा हटी तब उन्होंने अपना रथ रणभूमि में ना देखकर बड़े क्रोध में भरकर सारथी से कहा कि तूने ये बड़ा अनुचित किया जो मुझे रणभूमि से अलग ले आया। हे धर्मपति, क्या तूने मुझे कभी युद्ध से भागते देखा जो आज तूने रणभूमि से लौटकर मेरे लिए वृथा ही कलंक लगा दिया है। अब मैं अपने पिता और ताऊ जी को अपना मुंह कैसे दिख लाऊंगा। संसारी लोग मेरी हंसी उड़ाकर मुझे नपुंसक कहेंगे। माता रुक्मणी भी मेरे उत्पन्न होने का दुख मानेंगी। भौजाइयां मुझे लज्जित करेंगी कि तूने ये काम करके जग में मेरी हंसाई कराई है, अपने पिता के नाम को दाग लगाया है। जब धर्मपति ने प्रद्युम्न की ऐसी बात सुनी तो रथ से उतरकर हाथ जोड़कर विनय की है कि हे दीन बंधु, आपसे राजनीति का कुछ हाल छिपा नहीं है। मेरे गुरु ने ऐसा बताया है कि जब महारथी लड़ते समय अचेत हो जाए तब उसके सारथी को चाहिए कि उसका रथ रणभूमि से अलग करके खड़ा रखे। सारथी घायल हो जाए तो महारथी को उसकी रक्षा करना उचित है। इसलिए जब आप गदा लगने से अचेत हो गए तो मैंने आपके रथ को रणभूमि से अलग लाकर खड़ा कर दिया। हे भगवान, दौड़ाते समय मेरा रथ पीछे रहकर उसका रस्सी या पहिया टूट जाता तो मैं दोषी होता। बिना अपराध सेवक पर क्रोध नहीं करना चाहिए। थोड़ी देर विश्राम कर चुके, अब चलकर संग्राम कीजिए। ये वचन सुनकर प्रद्युम्न कहने लगे हैं कि हे धर्मपति, तुमने तो अपने गुरु की आज्ञा के अनुसार ये काम किया, परंतु इसमें मेरी नाम धराई हुई है, इसलिए आप ये शपथ खाओ कि हम ये हाल किसी से भी नहीं कहेंगे। जब धर्मपति ने शपथ खाकर प्रद्युम्न को सोच से छुड़ाया, तब उन्होंने हाथ मुंह धोकर अपना धनुष बाण उठा लिया और रथ पर चढ़कर फिर से रणभूमि में आ गए हैं। तो यहीं पर आज की इस कथा का विश्राम होता है। अगले भाग की कथा में आप भगवान श्री कृष्ण जी के द्वारिका में आने और शाल्व के मारे जाने की कथा सुन पाएंगे। तो आज की इस कथा को सुनने के लिए आप सबका हार्दिक धन्यवाद। भगवान श्री राधा कृष्ण जी की श्रीमद्भागवत महापुराण की अनंत कृपा सदा आप सब पर, आपके परिवार पर बनी रहे, इसी मंगल कामना के साथ जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय श्रीमद्भागवत महापुराण की, जय श्री शुकदेव जी महाराज की। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।